बड़ा सुंदर प्रसंग है, बड़ा सुंदर कथानक है। मरने के उपरांत एक नेताजी जो हैं वो यमलोक पहुँचते हैं। यमराज जी उनके समक्ष प्रस्ताव रखते हैं कि नेताजी महाराज, आप स्वर्ग में रहना चाहेंगे या नरक में रहना चाहेंगे? उससे पहले ऐसा है कि आप अवलोकन कर लीजिए कि स्वर्ग और नरक की क्या व्यवस्था है। यमदूत को आदेश होता है कि नेताजी को भाई घुमा के लाइए। नेताजी महाराज उसके साथ घूमने जाते हैं। पहले नरक के जो क्षेत्र में पहुँचते हैं, वहाँ देख के बड़े दंग रह जाते हैं। हरा भरा गलियारा है, बहुत ऐश्वर्य सब चमक रहा है, बड़ा आनंदमय वहाँ पे सब सुख साधन है। गोल्फ खेला जा रहा है और सुरा सुंदरी उपलब्ध है। रात्रि वहाँ बिताते हैं, बड़े आनंदमय होता है, सब सारे उनके मित्रगण भी वहाँ उपस्थित होते हैं। नेताजी बड़े प्रसन्न होते हैं। अगले दिन जो दूत है वो उनको लेकर के स्वर्गलोक के लिए चल देता है। स्वर्गलोक में पहुँचते हैं, वहाँ पे सुरम्य वातावरण है, सुगंधित हवा चल रही है, सब सुंदर संगीत बज रहा है। मगर नेताजी को ठीक है, सब देख ले, भाल करके जब वो पुनः यमदूत के यमदूत के साथ में पुनः जब यमलोक पहुँचते हैं तो यमराज जी पूछते हैं, नारद, नेताजी महाराज बताइए, आपकी क्या चॉइस है, आप कहाँ जाना चाहेंगे? नेताजी कहते हैं, वैसे तो दोनों जगह सब बढ़िया ही है, मगर यह है कि नर्क लोक जो है वो मुझे ज़्यादा अच्छा प्रतीत होता है, तो मेरी व्यवस्था यदि आप नरक लोक में करते तो ज़्यादा ठीक रहेगा। वहाँ पे मेरे ज़्यादातर अधिकतर सब लोग मिलने जुलने वाले हैं, तो वहाँ ज़्यादा आनंदमय रहेगा। यमराज जी महाराज तथास्तु कह करके चले जाते हैं। यमदूत उनको लेकर के चलते हैं, पहुंचाए जाते हैं नेताजी। जैसे ही नेताजी वहाँ पहुँचते हैं, देख कर दंग रह जाते हैं, वहाँ पे तो बंजर है, बड़ा कष्टमय जीवन है वहाँ पे, तो बड़ा एक प्रकार से व्यवस्थाएँ बदली हुई हैं। नेताजी चौकन्ने हो जाते हैं, यमदूत से पूछते हैं कि ये क्या परिवर्तन कैसे हो गया? यमदूत हंसता है, हंस करके बोलता है कि नेताजी महाराज ऐसा है कि कल जब आए थे आप तब हमारा चुनाव प्रचार का समय था, तो जितना आपको यहाँ पे ऐश्वर्य वो सब अच्छा दिख रहा था, तो चुनाव प्रचार के कारण भ्रमी, भ्रम की स्थिति पैदा करने के लिए वो यहाँ पर ऐसी स्थिति रखी गई थी। मगर चूँकि आज आप अपनी चॉइस बता चुके हैं, अपना अपना विचार बना चुके हैं और आपने नरक लोक में वास करने का निर्णय लिया है, तो अब आपको नरक लोक में ही आवास करना पड़ेगा। तो कहने का तात्पर्य है, ये एक व्यंग है, एक हास्य परिहास है, मगर इसके माध्यम से कहीं ना कहीं जो है वो एक जिसे कहा जाए संदेश भी है कि इस प्रकार का जो है वो जिस प्रकार का व्यवहार हमारे नेता लोग करते हैं, वैसा ही व्यवहार उनको स्वर्ग और लोक में यमराज जी द्वारा भी करवाया जाता है। आइए, स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, आनंदित रहिए।